Assalamu alaikum to all. How are you? I hope you all will be fine. Welcome to biology class. Today our topic is light reactions. आज हम light reactions discuss करने जा रहे हैं, ठीक है। light reactions में हम सबसे पहले उसकी डिफाइन देखेंगे। डिफाइन में हम ये देखेंगे during the first phase light is captured and is used to make high energy molecules ATP NADPH, ठीक है। फर्स्ट फेज, फर्स्ट फेज किसका है? हमने पढ़ा है कि प्लांट्स जो हैं वो अपनी फूड बाय photosynthesis प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो photosynthesis में फूड प्रिपेयर करने के लिए प्लांट्स जो हैं वो हमेशा टू स्टेप में फूड प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। उन टू स्टेप में फर्स्ट स्टेप है हमारे पास लाइट रिएक्शंस और सेकंड स्टेप है हमारे पास डार्क रिएक्शंस, ठीक है। तो अभी जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमने light reaction डिस्कस किया, जिसमें हमने डिफाइन देखी कि फर्स्ट फेज़ में light is captured, light captured की जाती है and use to make high energy molecules ATP and NADPH, और उससे दो हाई एनर्जी मॉलिक्यूल बनाए जाते हैं जिसमें एनएडीपीएच हैं और एटीपी हैं, ठीक है। अकरस अगर हम देखें तो ये जो लाइट रिएक्शंस हैं ये अकर कहाँ होते हैं? थैलाकॉइड मेम्ब्रेन जो होती है क्लोरोप्लास्ट की, उसके ऊपर ये अकर होते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है कि जो क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट वो हमारे पास प्लांट की ऑर्गेनेलीज हैं जो photosynthesis में हेल्पफुल होती हैं, ठीक है। तो photosynthesis में हेल्पफुल होने के लिए इनकी जो डबल मेम्ब्रेन होती हैं, ये डबल मेम्ब्रेन बॉन्ड ऑर्गेनेलीज होती हैं, ठीक है। तो इसकी जो एक मेम्ब्रेन है उसको हम थैलाकॉइड कहते हैं। तो ये थैलाकॉइड के ऊपर रिएक्शंस टेक प्लेस करते होते हैं और इस रिएक्शन को हम Z Scheme भी कहते होते हैं। Z Scheme क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें जब इसकी हम डायग्राम बनाते हैं तो एक जी शेप का चार्ट बनता है, इसलिए हम इसे Z Scheme भी कहते होते हैं। अब हम समरी डिस्कस करेंगे डिटेल से, यानी इस रिएक्शन का मैकेनिज्म या प्रोसेस देखेंगे हम कि रिएक्शन किस तरह से टेक प्लेस करता है, ठीक है। इस रिएक्शन के टेक प्लेस करने में हम देखेंगे बेसिकली फोर स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले स्टेप के अंदर आप देखें तो chlorophyll molecule absorb light, chlorophyll molecule light absorb करते हैं और उनका जो एनर्जी लेवल है वो बूस्ट कर जाता है, ठीक है। एनर्जी लेवल हाई हो जाता है। इस तरह से क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन वहाँ से एमिटेड हो जाते हैं, वहाँ से रिलीज़ हो जाते हैं, ठीक है। रिलीज़ होने के बाद वो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, pass to electron transport chain, वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से गुजरते हैं एंड प्रोड्यूस एटीपी, और एटीपी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। इस तरह से जो फोटोलाइसिस भी होती है यहाँ पे। फोटोलाइसिस का क्या मतलब होता है? फोटोलाइसिस हम कहते होते हैं, photo mean light and lysis mean break down, ठीक है। लाइट की हेल्प से ब्रेक डाउन होना किसी चीज़ का फोटोलाइसिस कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल जो है वो लाइट की हेल्प से ब्रेक डाउन उसकी होती है, ठीक है। ब्रेक डाउन होने के बाद वहाँ से ऑक्सीजन जो है वो रिलीज़ हो जाते हैं, वो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन में चेंज हो जाते हैं, और जो हाइड्रोजन होते हैं वाटर के वो अपना इलेक्ट्रॉन क्लोरोफिल को दे देते हैं और हाइड्रोजन आयंस बन जाते होते हैं।
ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो क्लोरोफिल के एटीपी प्रोड्यूस करने के बाद क्या करते हैं, जो हाइड्रोजन आयन होता है वाटर का वो वहाँ पर जो है वो एटीपी की प्रोडक्शन हो जाती है, ठीक है। एटीपी की प्रोडक्शन के बाद जो क्लोरोफिल के इलेक्ट्रॉन होते हैं और जो वाटर के हाइड्रोजन आयन होते हैं, ये दोनों मिलकर एनएडीपी को एनएडीपीएच में कन्वर्ट कर देते होते हैं, जो कि हाई एनर्जी मॉलिक्यूल है। देखिए एटीपी हमारे पास ड्यूरिंग इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बन गई और एनएडीपीएच जो है वो हमारे पास लास्ट स्टेप में बन गया। तो इसका मतलब है हमारे दोनों जो हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स थे वो प्रोड्यूस हो चुके हैं, ठीक है। अब डायग्राम में हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। ये कंप्लीट डायग्राम है हमारे पास लाइट रिएक्शंस की, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है, जो फोटोन्स ऑफ लाइट होते हैं वो जब पड़ते हैं क्लोरोफिल मॉलिक्यूल के ऊपर तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं और एक्साइट होने के बाद यहाँ से ऊपर की तरफ मूव करते हैं। जब इलेक्ट्रॉन मूव कर जाते हैं तो यहाँ पे स्पेस खाली हो जाती है, जिसे हम इलेक्ट्रॉन होल कहते होते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्पेस बन जाती है किसी चीज़ की एंट्री के लिए, ठीक है। इलेक्ट्रॉन होल जो होता है वो बनने के बाद क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास जो वाटर मॉलिक्यूल होता है, वाटर मॉलिक्यूल की फोटोलाइसिस होती है। फोटोलाइसिस से वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक होके वहाँ से ऑक्सीजन रिलीज होती है, जो कि एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन में चेंज हो जाती है, और साथ ही हाइड्रोजन आयंस होते हैं, हाइड्रोजन जो है वो हाइड्रोजन आयन में चेंज हो जाता है और वहाँ से इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, जो कि इस इलेक्ट्रॉन होल को फिल कर देते होते हैं, ठीक है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ गए थे, ये फोटॉन्स ऑफ लाइट जब इस पे पड़े थे तो फोटॉन्स ऑफ लाइट पड़ने की वजह से यहाँ से इलेक्ट्रॉन ऊपर की तरफ मूव कर गए और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल बन गया, और वो इलेक्ट्रॉन होल जो वाटर के मॉलिक्यूल्स फोटोलाइसिस से प्रोड्यूस हुए उससे फिल होगा, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं ये मूव करते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के ऊपर, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के ऊपर मूव करते हुए यहाँ से एटीपी प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है। तो ये फर्स्ट हाई एनर्जी मॉलिक्यूल हमारे पास प्रोड्यूस हो चुका है। नेक्स्ट हम सेकंड स्टेप में देखें तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी सेम जो फोटॉन्स ऑफ लाइट हैं वो पड़ते हैं और यहाँ से इलेक्ट्रॉन रिलीज होने पर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल बन जाता है, ठीक है। उस इलेक्ट्रॉन होल को फिल करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट से आने वाले जो आ, हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं ये यहाँ पे उस इलेक्ट्रॉन होल को फिल कर देते हैं। अब यहाँ का इलेक्ट्रॉन होल जब इन इलेक्ट्रॉन से फिल हो जाता है और यहाँ से फोटॉन्स ऑफ लाइट की मदद से जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं वो मूव करते हैं अपवर्ड। मूव करने से वो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं और साथ ही ये हाइड्रोजन आयन जो फर्स्ट स्टेप में प्रोड्यूस हुए थे, आपको याद होगा जब फर्स्ट टाइम इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए थे तो उस टाइम क्या हुआ था, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होने से हाइड्रोजन आयन, यहाँ पे फोटोलाइसिस हुई थी, वहाँ पे हाइड्रोजन आयन प्रोड्यूस हुए थे, वो हाइड्रोजन आयन और यहाँ से जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है ये एन ए डी पी को एन ए डी पी एच में कन्वर्ट कर देंगे, जो कि हमारे पास सेकंड हाई एनर्जी मॉलिक्यूल होगा। और इस सारे प्रोसेस को हम Z Scheme क्यों कहते हैं, क्योंकि इस चार्ट की शक्ल जो है वो जी शेप की है। ये देखें, ये सारी उसकी फुल शेप है जो कि जी शेप है, इसलिए हम लाइट रिएक्शंस को Z Scheme भी कहते हैं। क्लियर?